Hi friends, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. इस video series में हम यूपीएससी के 27 year prelims question paper discuss कर रहे हैं, जो कि हमारा सब्जेक्ट वाइज और यूनिट में डिवाइडेड है। हमारा हर एक यूनिट कुछ सीरीज में डिवाइडेड है। जैसे कि हमारा जो फर्स्ट यूनिट, जैसे कि जो हमारा ये जो फर्स्ट यूनिट है वो है हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जिसमें से हमारा फर्स्ट सीरीज होगा Ancient History, दूसरा सीरीज होगा हमारा Medieval History, तीसरा सीरीज होगा हमारा Modern History और जो चौथा सीरीज होगा हमारा Indian National Movement. इसी तरीके से जो हमारे आठ जो और यूनिट है वो इसी तरीके से और भी सीरीज में डिवाइडेड है। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो फर्स्ट यूनिट की फर्स्ट सीरीज की आठवीं वीडियो होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि जो ना, नागर, द्रविड़ और वर्ष, इन तीनों से हमें स्टेटमेंट दिए गए हैं और हमें इन तीनों में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। हमारा जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए कहता है कि भारतीय उपमहाद्वीप के तीन मुख्य नस्लीय समूह, यानी कि ये जो हमारा जो क्वेश्चन में जो तीन नाम दिए गए हैं, जिसमें जो पहला दिया गया है नागर, दूसरा दिया गया है द्रविड़ और तीसरा दिया है वर्ष। तो हमें ये बताना है कि आखिर ये है क्या। तो हमारा जो पहला ऑप्शन कह रहा है कि ये तीनों एक भारतीय मुख्य नस्लीय समूह है। दूसरा कहता है कि तीन मुख्य भाई विभाजन जिसमें भारत की भाषाओं को वर्णित किया जाता है। और हमारा जो तीसरा ऑप्शन है वो ये कह रहा है कि जो three main styles of the Indian temple structure architecture, यानी कि जो भारत की तीन प्रमुख वास्तुकला की तीन शैलियां हैं। हमारा चौथा ऑप्शन कहता है कि भारत की यानी कि इंडिया के तीन प्रचलित संगीत घराने हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि जो नागरा, द्रविड़ा और वर्षा जो है वो हमारा क्या है, तो ये तीनों हमारे भारतीय मंदिर स्थापित की तीन मुख्य शैलियां हैं। आज का जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है वो ये है कि जो भगवान बौद्ध की जो छवि को कभी-कभी हाथ से दिखाया जाता है और मरा को भूमि स्पर्श मुद्रा नामक अप, अपने ध्यान के इशारे को परेशान करने से रोकने के लिए यह किस किसका प्रतीक है। यानी कि ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि जो भगवान बौद्ध भगवान बौद्ध है उनको जो मेडिटेशन मूड में यानी कि जो ध्यान मुद्रा के रूप में जो दिखाया गया था, जिसमें कि उनका जो राइट हैंड है वो उनके गोद में उनकी हथेली सीधी रखी हुई थी और जो उनका दाहिना हाथ है यानी कि जो लेफ्ट हैंड है वो भूमि को स्पर्श कर रहा है, वो किस चीज को दर्शाता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए कह रहा है हमारा कि बुद्ध की बुद्ध की पृथ्वी को मार पर नजर रखने के लिए बुला रहे हैं। ऑप्शन बी हमारा बुद्ध ने मरा के प्रलोभनों के बावजूद अपनी पवित्रता और शुद्धता को दिखाने के लिए पृथ्वी का आगाहन किया है। ऑप्शन सी है हमारा, बौद्ध ने अपने अनुयायियों को याद दिलाया कि वे सभी पृथ्वी से उत्पन्न होते हैं और अंत में पृथ्वी में ही मिल जाना है। यही इस प्रकार का जीवन क्षण भंगुर है। और ऑप्शन डी कह रहा है हमारा ए और बी ऑप्शन सही है, यानी कि ए और बी स्टेटमेंट हमारा सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि जो भगवान बौद्ध ने जो की जो मेडिटेशन करते हुए की जो मूर्ति दिखाई गई है, जिनमें से उनका जो राइट हैंड है वो गोद में रखा हुआ और सीधी हथेली रख है, और जो उनका लेफ्ट हैंड है जो फर्श को यानी कि धरती को स्पर्श कर रहा है, वो इस बात का प्रतीक दिला रहा है कि वो आज भी अपनी शुद्धता और पवित्रता के लिए धरती को आगाहन कर रहे हैं। तो इसलिए पृथ्वी साक्षी बुद्ध धर्म की वह सबसे आम प्रतिष्ठा छवियों में से एक था। इसमें बौद्ध ने अपने बाएँ हाथ को बाएँ हाथ से ध्यान में बैठते हुए हथेली को अपनी गोद में सीधा रखते हुए दर्शाया गया है और उनका दाहिना हाथ पृथ्वी को छू रहा है। यह बौद्ध के ज्ञानोदयों के, के क्षण की प्रतिनिधित्व करता है। आज का जो हमारा तीसरा क्वेश्चन है वो ये कहता है कि जो प्रारंभिक वैदिक आर्यों का धर्म मुख्य रूप क्या था? तो ऑप्शन देख लेते हैं, भक्ति, ऑप्शन बी कह रहा है छवि पूजा और यज्ञ, ऑप्शन सी कहता है प्रकृति की पूजा और यज्ञ, और हमारा ऑप्शन डी कहता है प्रकृति की पूजा और भक्ति। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि जो प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान जो आर्यों का जो प्रमुख मुख्य धर्म माना जाता था वो क्या माना जाता था? प्रकृति की पूजा और यज्ञ। यानी कि जो काल्पनिक वैदिक आर्य मूर्ति पूजा और यज्ञों में लिप्त थे। आज का जो हमारा चौथा क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि प्राचीन भारत के गिल्ड यानी कि श्रेणी के संदर्भ में जिन्होंने देश की अर्थव्यवस्था में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यानी कि जो इसमें जो चौथा क्वेश्चन हमसे ये पूछ रहा है कि जो प्राचीन काल में जो श्रेणी है जिन्होंने यानी कि देश की अर्थव्यवस्था में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उनमें से जो हमें स्टेटमेंट दिए हुए हैं उनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्टली है। जो हमारा पहला स्टेटमेंट कहता है वो ये कहता है कि प्रत्येक गिल्ड राज्य के केंद्र प्राधिकरण के साथ पंजीकृत था और राजा उन पर मुख्य प्रशासनिक अधिकार रखता था।
ऑप्शन बी कहता मतलब दूसरा स्टेटमेंट कहता है हमारा कि मजदूरी काम के नियम, मानक और कीमतें गिल्ड द्वारा तय की जाती थी। ऑप्शन सी यानी कि तीसरा स्टेटमेंट हमसे कह रहा है कि जो गिल्ड के पास अपने सदस्यों पर न्यायिक शक्तियाँ थी। तो ऑप्शन देख लेते हैं, इसमें से हमें ये बताने कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्टली है या नहीं। ऑप्शन ए है पहला दूसरा स्टेटमेंट हमारा सही है, ऑप्शन बी है सिर्फ तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी है हमारा दूसरा तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी है कि हमारे तीनों स्टेटमेंट सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि हमारा दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो देख लेते हैं आज थोड़ा इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कि जो मजदूरी काम के नियम, मानक और कीमतें गिल्ड द्वारा तय की जाती थी, गिल्ड के पास अपने सदस्यों पर न्यायिक शक्तियां थी, तो इसलिए हमारे हमारा जो था दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट क्या था, करेक्टली था। आज का जो पांचवा क्वेश्चन है वो ये कहता है कि कुछ बौद्ध रॉक कट गुफाएं को चैत्य कहा जाता है जबकि अन्य विहार कहलाते हैं, दोनों के बीच में क्या अंतर है। यानी कि फ्रेंड्स जो हमारा पांचवा क्वेश्चन कह रहा है वो ये कह रहा है कि जो बौद्ध रॉक की जो कटी हुई गुफाएं हैं जिसमें से एक को चैत्य कहा जाता था और दूसरे को विहार कहते थे, तो इन दोनों में हमें अंतर बताने की क्या अंतर है। तो पहला मतलब ऑप्शन ए कह रहा है कि जो विहार पूजा का स्थान है और जबकि चैत्य भिक्षुओं का निवास स्थान है। ऑप्शन बी कह रहा है हमारा चैत्य पूजा की जगह है जबकि विहार भिक्षुओं का निवास स्थान है। ऑप्शन सी कह रहा है कि चैत्य गुफा के दूर छोर पर स्तूप है जबकि विहार हॉल यानी कि अक्षीय है। ऑप्शन डी कह रहा है हमारा दोनों के बीच कोई भौतिक अंतर नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। तो right answer is option B. चैत्य का तात्पर्य स्तूपों को घेरे वाले हॉल से है। चैत्यों का निर्माण संभवतः बड़ी संख्या में भक्तों को प्रार्थना के लिए रखने के लिए किया गया था। दूसरी ओर विहार प्राचीन भारत में निर्मित निर्माण है ताकि भटके हुए बौद्ध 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 भिक्षुओं के लिए विश्राम स्थल उपलब्ध कराया जा सके। हमारा जो सिक्स्थ क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि भारत के दार्शनिक चिंतन के इतिहास के संदर्भ में संख्या की जो विचारधारा है वो किन कथनों से संबंधित है। तो हम पहला देख लेते हैं कि जो हमारा पहला स्टेटमेंट है वो ये कह रहा है कि जो संख्या है वो पुनर्जन्म या आत्म के स्थानांतरण के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करता है। हमारा जो दूसरा कथन है वो ये कहता है कि जो संख्या का मानना है कि आत्मज्ञान की मुक्ति ही की ओर ले जाता है, ना कि किसी बाहरी प्रभाव की ओर। तो ऑप्शन देख लेते हैं इसका।
ऑप्शन ए है कि हमारा सिर्फ स्टेटमेंट वन सही है, ऑप्शन बी है कि हमारा सिर्फ दूसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी है हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी है कि हमारे दोनों स्टेटमेंट सही नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि जो संख्या मानव अस्तित्व की तीव्र पीड़ा का आसान मानते हैं, अज्ञानता को इस दुख और दुख और बंधन का मूल कारण मानता है। संख्या विवेकपूर्ण ज्ञान के माध्यम से इस दुख से बाहर निकलने का रास्ता प्रदान कराती है। तो इसीलिए जो संख्या की जो विचारधारा है वो इस बात को मानती है कि संख्या जो है वो आत्म ज्ञान यानी कि जो आत्म मोक्ष को की ओर ले जाती है। तो हमारा जो राइट आंसर वो है option B is correct answer. आज का जो हमारा सातवां क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि जो निम्नलिखित में से कौन बौद्ध धर्म के वीरवान की अवधारणा का सबसे अच्छा वर्णन करता है। ऑप्शन ए है अच्छा की लौ, अच्छा की लौ का विलुप्त होना, ऑप्शन बी है हमारा स्वयं का पूर्ण विनाश, ऑप्शन सी है आनंद और आराम के स्थान, ऑप्शन डी है सभी समझ से परे एक मानसिक चरण। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A. Option A is right, right answer is option A. यानी यानी कि जो वीर वीरवान की जो अवधारणा है वो मूल रूप से भगवान बौद्ध के द्वारा ही समझाई गई थी। कब? तो 566 से लेकर के 486 ईसा पूर्व में। विनिर्माण शब्द का जो अर्थ होता है, मूल रूप से जो उसका अर्थ होता है वो होता है बुझना और लालच, घृणा और भ्रम की आग को बुझाने के संदर्भ में देती है। यानी कि जो हमारा विनिर्माण का जो अर्थ होता है वो ये होता है कि जो मनुष्य के अंदर जो वो किसी से जलन की भावना, घृणा की भावना को क्या रहता है, अपने आप से मतलब उसको अंदर से खत्म कर देने से। जब इन भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक दोषों को ज्ञान द्वारा नष्ट कर दिया जाता है तो, तो मन उग्र, उज्जवल और हर्षित हो जाता है और वह उसमें सत्य का ज्ञान जान लिए है। तो यानी कि जैसे ही इंसान अपने अंदर की घृणा, लालच को ज्ञान से मिटा देता है तो उसके अंदर क्या आ जाती है, एक सच यानी कि सत्य की भावना जन्म ले लेती है। तो वह दुनिया का सबसे खुशहाल प्राणी होगा। यानी कि जो भगवान बौद्ध ने अपने ये विनिर्माण में यह समझाया है कि लोगों को कि जिस तरीके से जब इंसान यानी कि जो मनुष्य है ज्ञान से ज्ञान लेकर के अपने अंदर के लालच, दोष, भावनाओं मतलब दोष भाव मतलब दोष यानी कि बुरी भावनाओं को को या घृणा जैसी भावनाओं को जब ज्ञान लेकर के खत्म कर देता है तो वह दुनिया का सबसे खुश प्राणी होता है। वह सभी जटिलताओं यानी कि वो जितने भी मुसीबतें होते हैं उससे वो मुक्त हो जाता है। यह अतीत का पश्चाताप नहीं करना पड़ता, यानी कि जो लोग अपने अंदर भ्रम, लालच, घृणा जैसी भावनाओं को शिक्षा लेकर के मिटा देते हैं, ज्ञान लेकर के मिटा देते हैं, तो उन्हें क्या करना पड़ता है, जो उनका जो अतीत है यानी कि जो उन्होंने अपने पास्ट में जितने भी जो गलत काम किए हैं उसका पश्चाताप उन्हें नहीं करना पड़ता है, है ना ही भविष्य के बारे में उन्हें सोचने की जरूरत पड़ती है। यह विनिर्माण में पूरी तरीके में रहता, वह वर्तमान में पूरी तरीके से रहता है। यह सराहना करता है कि और आनंद लेता है। जीवन में चीजों को शुद्धतम अर्थों में आत्मा परीक्षण के के बिना वह बनने की प्यास और स्वयं के भ्रम से मुक्त हो जाता है। आठवां क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि जो सिंधु सभ्यता के लोग हैं उनकी क्या विशेषताएँ रही हैं। तो पहला कथन है कि उन आ, उनके पास महान महल और मंदिर थे। ऑप्शन बी है, यानी कि जो हमारा दूसरा स्टेटमेंट है वो ये कह रहा है कि वे नर और नारी दोनों देवताओं की पूजा करते थे। ऑप्शन सी ती, और मतलब तीसरा कथन है वो ये आ, उन्होंने युद्ध में घोड़ों के रथों का नियोजन किया था। तो इसके ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है कि हमारे पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन बी हमारा सिर्फ दूसरा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन सी हमारे पहला, दूसरा और तीसरा, हमारे तीनों स्टेटमेंट सही है। और चौथा कह रहा है कि हमारा इसमें से एक भी स्टेटमेंट सही नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि जो इंडस सिविलाइजेशन में जो लोग हुआ करते थे वो नारी और देवी यानी कि नर और नारी दोनों देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। यानी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनके पास महान महल और मंदिर नहीं थे, बल्कि सभ्यता का उल्लेख ईंटों से बने शहरों और जल निवास निकासी व्यवस्था और बहुमंजिले घरों के लिए किया जाता था। जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो बहुत ही शांति प्रिय थे, वे कभी किसी युद्ध में शामिल नहीं हुए थे। हालाँकि कुछ इतिहासकारों का यह मानना है कि हड़प्पा सभ्यता का जो पतन का जो मुख्य कारण है वो यह है कि आर्यनों ने उस पर आकर के हमला कर दिया था, जबकि कुछ इतिहासकारों का मानना यह है कि जो हड़प्पा सभ्यता का अंत हुआ था वो प्राकृतिक आपदाओं के कारण हुआ होगा, जैसे कि किसी भूकंप, महामारी के कारण हड़प्पा सभ्यता का विनाश हुआ होगा। इसलिए हमें हड़प्पा सभ्यता में युद्ध में घोड़ों के रथों का नियोजित करने वाले लोग ट्रैक नहीं है। यानी कि जो आज तक हमने वो हड़प्पा सभ्यता में कभी भी ऐसा नहीं मिला है कि जो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो कभी किसी युद्ध में पार्टिसिपेट यानी कि भाग लिया हो। तो सिंधु घाटी में बड़ी संख्या में मिली प्रतिमाओं को देखते हुए कुछ विज्ञानों का मानना है कि वे वे उर्वरता का प्रतीक देवी माँ की पूजा करते थे। वे एक पिता भगवान की पूजा करते थे जो नस, जो नस्ल के पूजन हो सकते थे और शायद जानवरों के भगवान के रूप में, में सेवा का एक प्रोटोटाइप थे। तो इसलिए जो हमारा दूसरा स्टेटमेंट है वो हमारा क्या हो गया, सही हो गया कि जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वे नर और नारी दोनों के रूप में देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। तो यहाँ पे कुछ नोट्स हैं वो देख लेते हैं। भारत घाटी के स्टालों में वास्तविकता दिखाई देती है, ऐसे जानवर को धार्मिक विश्वासों का संकेत देखने को हमें मिलता है। आज का जो हमारा नौवां क्वेश्चन है वो ये है, वो ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जैन सिद्धांत पर लागू होता है। तो पहला स्टेटमेंट देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि, कि कर्म का नाश करने का सबसे पक्का तरीका है त्याग करना। ऑप्शन मतलब दूसरा स्टेटमेंट है कि प्रत्येक वस्तु यहाँ तक कि सबसे छोटे कण का भी एक सोल होता है। और तीसरा स्टेटमेंट है कि कर्म आत्मा का अभिशाप है और इसे समाप्त किया जाना चाहिए। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है कि हमारा पहला स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन बी हमारे पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी हमारा पहला तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी हमारे तीनों स्टेटमेंट सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो वो है ऑप्शन डी, यानी कि हमारे तीनों तीनों स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल करेक्टली है। यानी कि आ, कर्म को नष्ट करने का सबसे पक्का तरीका है त्याग करना। कर्म आत्मा का आधार है और इसे समाप्त किया जाना चाहिए। स्वाध्याय परमन तप जैन सिद्धांतों के अनुसार तपस्या सभी दोषों को धो देता है और शुद्ध करने के लिए और दोष का निर्दोषता को निर्धारित करने के लिए अग्नि द्वारा परीक्षा सभी कर्म मैटर की जल ध्वनि। साथ ही जैन धर्म के अनुसार कर्म आत्मा का आधार है। कर्म न केवल स्थानांतरण स्थानांतरण मगन के कारण को समाहित करता है, बल्कि इसके एक अत्यंत सूक्ष्म पदार्थ के रूप में भी जाना जाता है, जो आत्मा को उसके प्राकृतिक पारदर्शी शुद्ध गुणों को स्पष्ट रूप से कर देता है। आज का जो हमारा दसवां क्वेश्चन है वो ये है कि भारत रॉक कट वास्तुकला के इतिहास के संदर्भ में से निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो हमारा पहला स्टेटमेंट है कि बादामी की गुफाएँ भारत की सबसे पुरानी जीवित रॉक कट गुफाएँ हैं। दूसरा स्टेटमेंट है बराबर रॉक कट गुफाएँ मूल रूप से सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा आजीविकों के लिए बनाई गई थी। और तीसरा कथन है एलोरा की विभिन्न धर्मों के लिए गुफाएँ बनाई गई थी। ऑप्शन देख लेते हैं इसका। हमारा ऑप्शन है कि ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन बी हमारा सिर्फ दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी हमारा सिर्फ तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी हमारे तीनों स्टेटमेंट सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सिर्फ ऑप्शन सी, यानी कि तीसरा स्टेटमेंट ही हमारा केवल सही है। यानी कि जो बर्ग रॉक कट गुफाएँ सबसे पुरानी रॉक कट गुफाएँ हैं, वे मौर्य काल यानी कि 1322 से लेकर के 185 ईसा पूर्व के दौरान आजीविका के लिए बनाए गए थे। एलोरा की गुफाएँ पांचवीं शताब्दी और दसवीं शताब्दी के बीच बनाई गई थी, जिसमें से चौंतीस गुफाएँ थी, जिनमें से बारह जिन, जिनमें से बारह तारबड़े गुफाएँ, सत्रह हिंदू हिंदू गुफाएँ और पाँच एलोरा में जैन गुफाएँ थी। गुफाओं की शान गुफाओं की शांति उस समय की धार्मिक घास परम लित को स्पष्ट रूप से दर्शाया करती है। आज का जो हमारा ग्यारहवा क्वेश्चन है वो ये वो ये है कि भारत भारत का दौरा करने वाले चीनी यात्री यू युआन च्वांग ने उस समय भारत की सामान्य परिस्थितियों और संस्कृति को दर्ज किया था। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन हमें सही बताना है कि जो जो चीनी यात्री जो आया था भारत में यू यू आंग च्वांग, उसने जो भारत की जो सामान्य परिस्थितियाँ और संस्कृत को जो दर्ज किया था उससे से रिलेटेड जो हमें यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है, हमें उसमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है या नहीं। तो हमारा जो पहला स्टेटमेंट है वो ये कहता है कि सड़कें और नदी मार्ग डकैती से पूरी तरीके से अछूते थे। और दूसरा स्टेटमेंट कहता है जहाँ तक अपराधों के लिए सजा का संबंध है। आग, पानी और जहर द्वारा परीक्षाएँ किसी व्यक्ति की ही बेगुनाही या अपराध को निर्धारित करने का एक उप, उपकरण था। तो इसमें से इसके ऑप्शन देख। तीसरा स्टेटमेंट है व्यापारियों को घाटों और बैरियर बैरियर स्टेशनों पर शुल्क देना पड़ता था। तो इसमें से हमें करेक्ट ऑप्शन बताने की करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए है कि हमारा से पहला स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन बी है हमारा दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी हमारा पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी हमारे चारों तीनों यानी कि तीनों स्टेटमेंट हमारे सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि हमारा दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है। यानी कि व्यापारियों को घाटों और बैरियरों पर हल्का शुल्क देना पड़ता था। राजस्व का भुगतान करने के बाद वे अपने माल की, की ही अदला बदली करने के लिए इधर उधर ले जा सकते थे। यात्री के हिसाब से सामाजिक अपराधों की सजा नाक या एक कान या एक हाथ काटने की थी। छोटे मोटे अपराधों पर जुर्माना लगाया जाता था और अपराध या निर्दोष का निर्धारण करने के लिए अग्नि, जल और विश्व द्वारा परीक्षाओं का उपकरण उपकरण थे जिसका उपयोग किया जाता था। आज का जो बारहवां क्वेश्चन है वो यह है कि भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में नृत्य और नाटक में एक मुद्रा जिसमें त्रि त्रिभंगा कहा जाता है, प्राचीन काल में प्राचीन काल से आज तक भारतीय कलाकारों का पसंदीदा रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मुद्रा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है एक पैर मुड़ा हुआ है और शरीर कमर और गर्दन पर थोड़ा लेकिन विपरीत रूप से झुका झुकावदार है। दूसरा स्टेटमेंट है चेहरे के भाव, हाथ के हाव भाव और मेकअप को कुछ महाकाव्य या ऐतिहासिक पात्रों के प्रतीक के रूप में से जोड़ा जाता है। ऑप्शन मतलब तीसरा स्टेटमेंट है शहर वो सॉरी शरीर, चेहरे और हाथों के आंदोलन आंदोलनों का उपयोग स्वयं को व्यक्त करने या कहानी बताने के लिए किया जाता था। और हमारा चौथा स्टेटमेंट है एक छोटी सी मुस्कान, थोड़ी मुड़ी हुई कमर और कुछ हाथ के इशारे प्यार या आ, प्यार या क्रोटिज्म की भावनाओं को वो व्यक्त करने के लिए किया जाता था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए।
हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि जो त्रिभंग अंग जो पोस्चर है वो भगवान श्री कृष्ण की क्या है, प्रिय पोस्चरों में से एक मानी जाती है। हमने अक्सर भगवान श्री कृष्ण को अपनी गाय कामधेनु के समान या जब, या जब भी वह अपनी बांसुरी बजा रहे होते थे तो त्रिभंग मुद्रा यानी त्रिभंग पोस्चर में ही खड़े देखने को मिलते हैं। उन्हें अक्सर त्रिभना बांसुरी मुरारी भी कहा जाता है। आज का जो हमारा तेरहवां क्वेश्चन है वो हमें ये बताना है कि जो ऐतिहासिक स्थान है उन पर हमें विचार करना है, यानी कि हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में हमें डिस्कस करना है और बताना है कि कौन सा करेक्टली है। अजंता केव, दूसरा है हमारा आ, लेपाक्षी मंदिर यानी लेपाक्षी टेम्पल, और तीसरा है सांची स्तूप। या और ऑप्शन देख लेते हैं हमारा ऑप्शन ए है ओनली वन करेक्टली है, ऑप्शन बी हमारा पहला दूसरा हिस्टोरी हिस्टोरिकल प्लेस सही है, ऑप्शन सी हमारे तीनों हिस्टोरिकल प्लेस सही है, ऑप्शन डी हमारे कोई से भी हिस्टोरिकल प्लेस सही नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि हमारा पहला यानी अजंता केव और लेपाक्षी टेम्पल क्या है हमारे हिस्टोरिकल प्लेस से करेक्टली है। तो तो हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। अजंता की गुफा में पहला, दूसरा, सोलहवां और सत्रहवां की जो गुफाएं हैं उसमें हमें विभिन्न चित्र देखने को मिलते हैं। कुछ चित्रों में और कुछ चित्र वाकाटक वंश के द्वारा हरिसेन द्वारा बनवाए गए थे, ठीक है। और चित्रों का विषय जातक कथाएं थी। लेपाक्षी टेम्पल विजयनगर के राजाओं के विभिन्न चित्रों के सर्वश्रेष्ठ भंडारों में से एक होने के लिए प्रसिद्ध था, जबकि सांची के स्तूप में कई खूबसूरत मूर्तियां तो थी, लेकिन एक भी उसमें हमें चित्र देखने को नहीं मिला था। तो इसलिए हमारा जो ऑप्शन था वो हमारा कौन सा था, पहला और दूसरा हमारा करेक्टली मैच था। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो, वो Ancient of History unit 1 का पार्ट आठवां। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये video series पसंद आ रही होगी। ऐसे ही हमारे साथ डिस्कशन में जुड़ने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Take care, bye bye.